12 जून 2023 को इरान के राश्रपती इबराहिम राइसी वेलेंजुला के दौरे पर गए थे। के विरोध का जंडा बुलंद किये हुए हैं। और उस वक्त ऐसा माना गया था कि इरान इन तीनों ही देशों को अपने घातक ड्रोन्स और मिसाइलें दे सकता है। लेकिन अमेरिका ने राइसी के इस दौरे को काफी हलके में लिया था। लेकिन अब इसका परिणाम सामने आ इन मिसाइलों की नुमाईश की है। और अब इन मिसाइलों को अगुस्टिन अर्मारियो नौसैनिक अड्डे पर तेनाद किया गया है जो प्यूट्रो के बैलों में है। दरसल 16 अप्रेल 2024 को वेनेंजवेला की बॉल्वियन नौसेना की वर्षगाट के समारों में पेदरीनो लोपेज ने CM-90 मिसाइल का अनावरन किया था और इन मिसाइलों को पेकाप मिसाइल बोट में लगाए जाएगा जिन्हें पिछले साल वेनेंजवेला ने इरान से लिया था। इरान में इस मिसाइल बोट का नाम जुलफागर वैसल है जो एंटी शिप मिसाइल टॉर्पीडो ट्यूब से लेस है और इसके बाद के मॉडल्स में तो रिमोट हत्यार भी लगे हैं जो वेनेंजवेला की नोसेना को और ताकतवर बना सकते हैं आपको बता दे कि CM-90 मिसाइल को साल 2022 में इरान ने डिम डेक्स शो में दिखाया था इसके लंबाई 6.1 मीटर और ये 280 mm डायमेटर चौड़ी है इसका वजन 350 किलोग्राम है इसमें टर्बो जेट इंजन और एक्टिव रेडार गाइडन्स सिस्टम लगा हुआ है इसकी रेंज 90 किलो मीटर तक है मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इरान ने नासर मिसाइल की घोशना साल 2017 में की थी और तब से ही वो इरानी नौसेना का हिस्सा है बताया जाता है कि पहले इस मिसाइल में सौलिड प्रोपेलेंड मोटर लगी हुई थी जिससे टर्बो जेट इंजन से रिप्लेस कर दिया गया था ताकि इस में साइल का हमला और ज्यादा घातक हो सके लेकिन बड़ा सवाल ये है कि अमेरिका को विरेंजुएला की इस मिसाइल से कितना खत्रा हो सकता है तो आपको बता दें कि एरान की मिसाइलों का मिडिलीस से निकल कर अमेरिका की चोख़ट तक पहुँचना ब से करीब यां बढ़ा रहा है और साल 2022 में वेरेंजोला के राश्पती निकोलस मैदूरो ने तहरान का दोरा भी किया था उस वक्त दोनों देशों ने आगले 20 सालों के लिए सहयोग के एक धाचे को स्वीकार किया था कर दो दो कर दो करता है तुम्पती हैं कि वेरे दोड़ी याव जी डियादि पुम्पती हे ओले प्लावादा रहा हैं कि वेरेे खुम्पती है एक लिए।